चट पूजा कब है दो हजार तेईस अठारा नौंबर शनीवार या उन्निस नौंबर रवीवार जाने शुब मूरत वर शुब समय आज एम इस वीडियो में आपको बताएंगे साल दो वजार तेईस में दीवानी की ठीक छह दिमगा दाने वाना कार्तिक चट पर्व कितनी तारीकों हैं चट पर्व की तिथियां शुब मूरत पूजा विधिये और इसके महत्यू के बारे में हलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उपचार नुस्खे में प्रव की शुब्त थिया पूजा वा सोड़ीकों अर्थ देनी का शोब मूरत पूजा विधि और इसका महत्यू क्या है चात पूजा शोब मूरत दो हजार तेईस साल दो हजार तेईस में च्छत पूजा 17 नॉंबर से शुरू हो 20 नौंबर 2023 को होगा। वो अर्व वरत का पारण होगा 20 नवंबर 17 नवंबर पहना दिन नहाई खाए छट पूजा की शुडवात नहाई खाए से होती है इस दिन प्रती लोग घर की साफ सफाई कर इस नान के बाद नए वसल धारन करते हैं और शुडव वसात्विक भूजन गहन करते हैं 18 नवंबर दुसरा दिन खरना खरना छट पूजा पर दुसरा दिन होता है इस दिन प्रती एक समय मीठा भूजन करते हैं इस दिन गोड़ और चावन की खीर का प्रशाद मिट्टी के नए चूले पर बना कर ग्रहन किया जाता है इस प्रसाद को खाने के बाद से ही निर्जल व्रत शुरू होता है इस दिन नमक नहीं खाया जाता 19 नवंबर दीसरा दिन संध्या अर्ग चटपुजा के तीसरे दिन शाम के समय डूपते होई सोरे देव को अर्ग दिया जाता है अर्ग देने के निवास की टोकरी में फल ठेक हुआ चामल से बने लड़ो आदी चीज़ों से सूप सजा जाता है सोरे उपासना के बाद चटी महिया के गीत गया कर व्रत कथा सुनी जाती है 20 नवंबर चौथा दिन उशा का अर्ग चटपुजा के अंतिन दिन उकते सोरे को अर्ग देने का विधान है चौथी दिन यानी सप्तमी चीठी को प्रातका सूरे देव को अर्ग देने के लिए किसी नदी के घाट पर पहुँचकर उपते हुए सूरे को अर्ग दिया जाता है और चट महिया से अपनी परिवार की सुक समर्थी की कामना की जाती है इसी दिन व्रत का पारण भी होता है चट पूजा का महत्व शासरों में असी मानिता है कि चट पूजा के दिन व्रत रखकर सूरे भागवान और चटी वया के उपासना करने संतान की सभी प्रकार के कश्टों से रक्षा होती है इसके अलावा संतान की खुशानी और तरक्य के लिए ये हवरत महतोपन माना जाता है फ्रेंड्स अगर आपको हमारी द्वारा दी गई ये सबी जानकारियां पसंद आई हो तो आप उपचार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना ना भूले